हेलो, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम प्रियंका है और स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज हम शेयर करेंगे आपके साथ बहुत ही टेस्टी खास्ता क्रिस्पी मठरी की रेसिपी, जिसे बनाना बहुत आसान है और बहुत ज़्यादा टेस्टी ये बनके तैयार होगा। आसान तरीके से हम बनाएंगे, थोड़ा अलग तरीके से भी बनाएंगे, देखिएगा वीडियो को लास्ट तक। तो चलिए हम मठरी बनाते हैं। इसके लिए यहाँ पे दो कप हम मैदा ले लिए हैं। इसमें डालेंगे दो चम्मच भर के घी। आप चाहे तो तेल भी डाल सकते हैं, मोयम के लिए हम ये डाल रहे हैं तो इसलिए थोड़ा सा ज़्यादा डाले हैं। आधा चम्मच यहाँ पे हम कलौंजी डाले हैं, एक चम्मच अजवाइन और कसूरी मेथी डाल लेंगे थोड़ा ज़्यादा, क्योंकि मठरी में थोड़ा ज़्यादा कसूरी मेथी जाता है। क्रश करके डालिएगा और इसे अच्छे से हम मिक्स करेंगे। यहीं पे आप टेस्ट के अनुसार नमक भी डाल लीजिए। नमक डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिला लेंगे। ये जो घी हम डाले हैं ना, वो पूरे मैदे में लग जाना चाहिए। तो आप चाहे तो इसे दोनों हाथों से भी मिला सकते हैं। और यहाँ पे पूरे मैदे में घी लग चुका है, तो अब हम इसे गूंद लेंगे। तो थोड़ा-थोड़ा सा पानी डाल के हमें इसे गूंदना है। एक टाइट सा डो हमें तैयार करना है। एक बार में ज़्यादा पानी नहीं डालिएगा, थोड़ा-थोड़ा सा पानी डालिएगा। और यहाँ पे मैदे को हम गूंद लिए हैं, आप देख सकते हैं। और अब हम इसके ऊपर तेल या घी कुछ भी आप लगा सकते हैं। अच्छे से लगा के ढक के 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। तो इसे हम कवर कर देते हैं, 10 मिनट के लिए हम इसे छोड़ देंगे। और यहाँ पे 10 मिनट हो गया है, तो चेक कर लेते हैं। आटा हमारा बहुत अच्छे से सेट हो चुका है। तो अब हम एक लोई कट कर लेंगे। एक बड़ा सा लोई आप कट कर लीजिए और इसे हम बेल लेंगे। आप चाहे तो सूखा आटा लगा के भी बेल सकते हैं। हम यहाँ पे थोड़ा सा तेल लगा के इसे बेल लेंगे। एक पतली सी रोटी हमें तैयार करना है। तो यहाँ पे हम एक पतली सी बड़ी रोटी तैयार कर लिए हैं और अब हम इसमें कट लगाएंगे। तो पहले आप प्लस के निशान में इसे कट कर लीजिए, देख सकते हैं कैसे। तो यहाँ पे हम प्लस के निशान में इसमें कट लगा लिए हैं और अब हम इसके बीच में भी कट लगाएंगे। तो सबके बीच में हमें कट लगाना है ऐसे। थोड़ा सा अलग डिजाइन का ये मठरी बनके तैयार होगा और बहुत दिनों तक ये क्रिस्पी भी रहेगा। तो यहाँ पे हम पूरे में कट लगा लिए हैं और अब हम इसे फोल्ड कर लेंगे। तो एक तरफ से आपको उठा के ऐसे फोल्ड करते हुए रोल कर लेना है। तो बस एक मठरी बन गया है और ऐसे ही पूरे मठरी हम बना लेंगे बहुत आसानी से और बहुत जल्दी ये बन जाता है। गैस पे हम तेल चढ़ाए हुए हैं गरम होने के लिए।
तो यहाँ पे एक रोटी का पूरा मठरी बन गया है, इसे हम फ्राई कर लेंगे। तेल जब एक बार अच्छे से गर्म हो जाए तो गैस का फ्लेम कम कर दीजिएगा, क्योंकि मठरी को हमें एकदम स्लो गैस के फ्लेम पे फ्राई करना है। अगर आप तेज़ गैस के फ्लेम पे इसे फ्राई करेंगे तो ये अच्छे से क्रिस्पी नहीं होगा, अंदर तक पकेगा नहीं। इसलिए गैस का फ्लेम बिल्कुल कम रखिएगा, आराम से इसे फ्राई होने दीजिएगा। एक अच्छा सा कलर आने तक आपको इसे फ्राई करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत सुंदर कलर आ गया है मठरी के ऊपर। तो अब हम इसे निकाल लेंगे। 8 से 10 मिनट आपको लग सकता है एक बैच को फ्राई करने में। तो यहाँ पे पहला बैच मेरा तैयार है, हम इसे निकाल लिए हैं और सेम प्रोसेस से पूरे मठरी को हम फ्राई कर लेंगे। गैस का फ्लेम बिल्कुल कम रखिएगा, तभी आपका मठरी क्रिस्पी फ्राई होगा। तो यहाँ पे पूरे मठरी हम बना लिए हैं, बहुत ज़्यादा टेस्टी और थोड़ा अलग तरीके का मठरी बनके तैयार है। आप इसे स्टोर करके बहुत दिनों तक रख सकते हैं और बहुत ज़्यादा टेस्टी तो ये है ही। तो एक बार ट्राई कीजिएगा और हमें बताइएगा कि कैसा लगा मेरा ये रेसिपी। अगर मेरा रेसिपी आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल का बटन प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा हर वीडियो आपके पास पहुंच सके। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। Thank you. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक और अच्छी सी रेसिपी के साथ।